हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, इस चैनल पर हम सबसे पहले आपको टीवी सीरियल्स की अपडेट्स प्रोवाइड करते हैं। अगर आप भी देखना चाहते हैं लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल के आइकॉन को भी प्रेस कर ले ताकि जो भी हम नया वीडियो डाले उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और सबसे पहले आप हमारे वीडियो देख पाओ। ईशा रजत को अपना दामाद कहती है, जिसके कारण रजत उसके बारे में एक भद्दी टिप्पणी करता है। रजत की अशिष्टता से है हैरान सावी रजत से पूछती है कि वह ईशा से इतनी कठोरता से कैसे बात कर सकता है। रजत बताता है कि ईशा उसकी कमाई की जांच करने के लिए उसके कार्यालय में आई थी, जिसका अर्थ है कि वह उसके निजी मामलों में ताकझांक कर रही थी। वह उसके कार्यों की आलोचना करना जारी रखता है, यह सुझाव देते हुए कि उसका व्यवहार दखल देने वाला और अनुचित था। सावी स्पष्ट रूप से ईशा के प्रति रजत के उपेक्षापूर्ण रवैये से परेशान है, जो उनके बीच तनाव को उजागर करता है। सावी रजत से मिलती है और चिंता व्यक्त करती है कि सायशा अकेलापन महसूस करती है और रजत को उसके साथ अधिक समय बिताने का सुझाव देती है। रजत सावी की चिंताओं को खारिज करता है और उसे याद दिलाता है कि वह केवल सायशा की शिक्षिका है, उसकी माँ नहीं। जब सावी सायशा की माँ के बारे में पूछती है तो रजत क्रोधित हो जाता है और उसे सायशा के लिए माँ की तरह व्यवहार करना बंद करने के लिए कहता है। सावी जोर देकर कहती है कि वह केवल चिंतित है और रजत की जलन के बावजूद बातचीत अजीब तरीके से जारी रहती है। रजत बिल का भुगतान करता है और सावी को सायशा द्वारा तोड़े गए कंगन के बदले में एक सुनहरा कंगन देता है, जिसे सावी शुरू में मना करने के बाद अनिच्छा से स्वीकार कर लेती है। ईशा इस बातचीत को देखकर मानती है कि सावी और रजत का रिश्ता गंभीर है और वह रजत की आगे की जांच करने का फैसला करती है। वह जानकारी इकट्ठा करने के लिए एक रिपोर्टर के रूप में उसके कार्यालय में उसका पीछा करती है। रिसेप्शनिस्ट रजत की एक सख्त लेकिन निष्पक्ष बॉस के रूप में प्रशंसा करता है। ईशा की बातचीत को सुनकर एक सहभागी रिसेप्शनिस्ट को ईशा की असली पहचान बताती है और उसे अमन से बात करने का सुझाव देती है। ईशा का पर्दा तब खुलता है जब सहभागी रजत और अमन को बताती है कि रजत की होने वाली सास उसकी जांच कर रही है। इससे पहले कि रजत और अमन उससे भिड़ सकें, ईशा चली जाती है। इस बीच सावी रजत को सबक सिखाने की योजना बनाती है। वह मृण्मयी से मिलती है, जिसके पास रजत द्वारा सावी को दिए गए कंगन जैसा ही कंगन है। मृण्मयी बताती है कि अमन ने उसे कंगन दिया था और वह उससे प्यार करती है। सावी को गोद लेने वाली एजेंसी से कॉल आती है, जिसमें उसके आवेदन को स्वीकार किए जाने की पुष्टि की जाती है और वे उसकी पृष्ठभूमि की पुष्टि करने के इरादे से ऐसा करते हैं। सावी मृण्मयी को आश्वस्त करती है कि वह उनके रिश्ते का समर्थन करने से पहले अमन से मिलेगी। दत्तक ग्रहण केंद्र के प्रतिनिधि सावी के बारे में पूछताछ करने के लिए भाग्यश्री के घर जाते हैं।
भाग्यश्री ईशा की आलोचना करती है, लेकिन रजत हस्तक्षेप करते हैं, सावी की प्रशंसा करते हैं और भाग्यश्री की नकारात्मक टिप्पणियों को सही करते हैं। रजत द्वारा सावी का बचाव करने से भ्रमित होकर भाग्यश्री उसके इरादों पर सवाल उठाती है। शांतनु और ईशा दत्तक ग्रहण एजेंसी के प्रतिनिधियों से मिलते हैं, जो आगे बढ़ने से पहले सावी से बात करने की इच्छा व्यक्त करते हैं। ईशा को चिंता है कि अगर सावी एक बच्चे को गोद लेती है तो इससे उसके जीवन में किसी के आने की संभावना कम हो जाएगी और वह सावी के साथ इस बारे में चर्चा करने की योजना बनाती है।